Hello guys, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब लोग? सो गाइस, सुबह हो गई है और यहाँ पर मैं बना रही हूँ चाय गर्मा गर्म अदरक वाली। और ठंडी तो भाई साहब दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही है, कम होने का नाम ही नहीं ले रही है ठंडी तो। तो चाय बनने वाली है और अब मैं जाती हूँ अंदर और मम्मा को उठा देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए मम्मा उठ ही गए थे। तो उसके बाद में मैं आई बाहर और चाय नाश्ता करने के बाद में मैं यहाँ पर ले रही हूँ मेरा प्रोटीन वाला मिल्क, जो कि मुझे डॉक्टर ने दिया है प्रोटीन पाउडर। तो ये वाला मिल्क पाउडर का फ्लेवर है ना, मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है because ये अमेरिकन आइसक्रीम फ्लेवर में है एंड बहुत ही ज़्यादा अच्छा है ये। एंड pregnancy के लिए मुझे मतलब मेरे जो गायनेकोलॉजिस्ट डॉक्टर है उन्होंने ये वाला रिकमेंड किया हुआ है, तो मैं ये ले रही हूँ। और ये मैंने थर्ड ट्राइमेस्टर में ही स्टार्ट किया है। फर्स्ट टू ट्राइमेस्टर में तो नहीं लिया था क्योंकि मेरे को लीवर के ऊपर सूजन भी थी फर्स्ट एंड सेकंड ट्राइमेस्टर में, तो उस हिसाब से डॉक्टर ने तो दूध का ही मना कर दिया था, तो मैंने उस टाइम में दूध भी नहीं पिया था। तो अब थर्ड सेमेस्टर थर्ड ट्राइमेस्टर में मैं पी रही हूँ। और ये वाला मिल्क पाउडर है जो कि मैं डालती हूँ दूध में। यहाँ पर भिगोई हुई थी बादाम, तो वही मैं खा रही थी और एंजॉय कर रही थी दूध के साथ में। सो गाइस, मैं नहाकर आ गई हूँ बाहर और आज कर लिया है हेयर वॉश और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है क्योंकि अभी धूप फाइनली आ गई है। दोपहर के एक बज रहे हैं लगभग, तो मैं अभी लेट ही नहाती हूँ। और मैं ही नहीं, मतलब सब लोग आजकल लेट ही नहाते हैं यहाँ पर तो, क्योंकि फिर धूप भी आ जाती है ना, तो बाहर आकर आंगन में बैठते तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और वैसे बहुत ही ज़्यादा ठंडी हो रही है दोस्तों दो तीन दिन से, तो उस वजह से ना सर्दी जैसा भी लगता है, लेकिन thank God <laughs> मतलब अभी तक है ना मुझे ऐसा कुछ भी हुआ नहीं है। लेकिन जो भी मेरे बाकी कज़न्स वगैरह, तो उन लोगों को, काफ़ी लोगों को सर्दी फीवर ये सब चल रहा है, तो इसीलिए फिर मैं सोच रही हूँ कि यार अब ना मैं इतना बाहर वगैरह नहीं जाऊँगी क्योंकि मेरी वजह से कुछ भी इशू नहीं होना चाहिए, मतलब कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए बेबी को। तो इसीलिए फिर मैं सोच रही हूँ कि अभी घर में ही रहूँगी और धूप के मज़े ले रही हूँ। तो नेचुरल हेयर ड्रायर ही हमारे गांव का। और वैसे ड्रायर है मेरे पास में, लेकिन वो वाला फिर मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि धूप में ही अच्छे से बाल सूख भी जाते हैं और थोड़ा अच्छा भी लगता है, गरम-गरम भी लगता है, क्योंकि घर के अंदर तो इतनी ज़्यादा ठंडी हो रही है ना, हालत ख़राब हो रही है। तो बस थोड़ी देर में फिर अभी खाएंगे हम खाना। और गाइस आज बनाई है मम्मी ने गट्टे की सब्ज़ी, तो वो मेरी फेवरेट है, मेरी मम्मा के हाथ की गट्टे की सब्ज़ी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। लेकिन अब यही है कि मैं जब तक नहा रही थी तब तक मम्मी ने सब्ज़ी बना दी, वरना मैं आप लोगों के साथ में पक्का उसकी रेसिपी शेयर करती। तो नेक्स्ट टाइम जब भी मम्मा बनाएंगी तो मैं पक्का आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी आ, उनकी रेसिपी। और आप लोग कैसे मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। एंड हाँ गाइज़, मेरी जो कल की वीडियो थी उसमें बहुत सारे लोगों के मतलब नो कमेंट्स आ रहे, कॉल आ रहे कि आप प्लीज़ अपना ध्यान रखो, ये करो वो करो, ऐसे मत करना वैसे मत करना। तो मुझे ना सच में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और सच बोलूँ तो मैंने ना यूट्यूब मतलब बहुत पहले स्टार्ट किया था और वो ऐसी मजाक वगैरह में मतलब मैंने स्टार्ट कर दिया था। ऐसे कोई मेरा इंटेंशन नहीं था कि मेरे को अर्न ही करना है या मेरे को ये चाहिए या वो चाहिए, मेरे को कुछ भी नहीं था। और सिर्फ मेरे जो एकदम क्लोज़ फ्रेंड्स हैं ना उनको ही मैं बताती थी कि मैंने ये वीडियो बनाई है। और हम सब ट्रिप पे गए थे, तो हाँ ट्रिप पे गए थे तो उसकी वीडियो थी मुंबई टू बेंगलोर की बाई ट्रेन, तो वो वीडियो थी। और वो तो मैंने बस अपनी मेमोरी के लिए बनाई थी कि मतलब यूट्यूब में ऐसे सेव करके रखूँगी तो बाद में हम सब फ्रेंड्स जब भी दूर हो जाएंगे, अलग हो जाएंगे तो हम सबको याद रहेगी, वो वीडियो देखकर याद आएगी एक दूसरे की। तो और वो वीडियो तो मैंने बस यूं ही मेमोरी के लिए डाली थी। और आज जाके मतलब इतने सारे लोग मेरे साथ कनेक्टेड है, फोर थाउजेंड प्लस लोग कनेक्टेड है। एंड आप लोग मुझे देखते हो और मेरे बारे में इतना अच्छा सोचते हो, मेरे लिए गुड विशेस सेंड करते हो, तो वो ही मेरे लिए बहुत ही बड़ी ब्लेसिंग है। और मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है आप लोगों के सजेशंस भी आते हैं, कुछ लोग समझाते भी हैं, कुछ लोग मतलब you know बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है मुझे। और आप लोग कमेंट में प्लीज़ आपकी जो भी बातें होती है, मतलब जो भी आप मुझसे कम्युनिकेट करना चाहते हो, प्लीज़ आप आपके मतलब जो भी मेरी वीडियो की कमेंट बॉक्स है उसके अंदर आप अपने क्वेश्चंस भी लिख सकते हो और आपके सजेशंस भी दे सकते हो। एंड मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है जब मैं आप लोगों के कमेंट्स वगैरह देखती हूँ। तो बस यही चल रहा है और मैं ले रही हूँ धूप के मज़े गाँव में। सो गाइज़, मैं आ गई अंदर और बाल ऑलमोस्ट सूख ही चुके थे, तो मैंने सोचा कि मैं मेरा जो डेली स्किन केयर रूटीन है वो कर लेती हूँ। एंड गाइज़, बाल इतने ज़्यादा सॉफ्ट हो गए ना, बहुत ही ज़्यादा अच्छे लग रहे थे मुझे। और कभी भी आप भी है ना मतलब पहले ऑयल लगाया करो एक नाइट पहले और उसके बाद में ही हेयर वॉश किया करो, तो बाल बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। और उसके बाद में मैं लगा रही हूँ यहाँ पर पॉन्ड्स का super light gel moisturiser, which is my the favourite nowadays. And मैं काफ़ी दिनों से यही यूज़ कर रही हूँ। तो ये गाइज़ ऐसा नहीं कि विंटर में ही आप यूज़ कर सकते हैं, आप कोई भी सीज़न में इसको यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये जेल, जेल बेस्ड है मतलब। तो जो क्रीम वाला होता है ना तो उससे तो मुझे और भी ज़्यादा पसीना आने लग जाता था, क्योंकि मेरी ऑलरेडी ऑयली स्किन है, तो उस वजह से ना मुझे बहुत ही ज़्यादा इरिटेट होता था और पिंपल्स भी हो जाते थे। तो इस वजह से फिर मैं ना मॉइस्चराइज़र स्किप ही कर देती थी, लगाती ही नहीं थी, डायरेक्ट मैं सनस्क्रीन लोशन ही लगाती थी। लेकिन जब से ये वाला जो जेल वाला मॉइस्चराइज़र मैं यू मैंने यूज़ करना स्टार्ट किया ना गाइस, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। एंड फेस के ऊपर मतलब कोई भी पसीना वगैरह ऐसा कुछ भी नहीं होता है, और स्किन भी बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज रहती है, तो इसीलिए मैं ये वाले यूज़ करती हूँ। एंड करंटली ये मेरा फेवरेट भी है। और गाइस ये मैंने मिंत्रा से परचेज़ किया था, तो ऑनलाइन भी आप अगर इसको परचेज़ करते हैं तो आपको अच्छा खासा डिस्काउंट भी मिल जाएगा। एंड अगर आपकी ऑयली स्किन है ना तो तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगी कि आप प्लीज़ एक बार बस इसको यूज़ करके देखिए, आप लोगों को बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा, बहुत अच्छा लगेगा इसको यूज़ करने के बाद में। तो इसीलिए मैं ये यूज़ करती हूँ। एंड विंटर में हाँ इसको दो या तीन बार लगा देती हूँ मैं, क्योंकि सुबह उठकर नहाकर जब मैं फ़्रेश होती हूँ मतलब तो इस टाइम में लगाती हूँ, फिर शाम को लगा देती हूँ। और अगर रात को ही मुझे लगता है कि मुझे ज़रूरत है तो फिर मैं लगा देती हूँ। और यहाँ पर देखिए मैं लोटस हर्बल्स का सनस्क्रीन लोशन लगा रही हूँ। और कभी भी मॉइस्चराइज़र लगाने के बाद में मैं ये लगाती ही लगाती हूँ सनस्क्रीन लोशन, because ये मस्ट होता है अपनी स्किन के लिए। तो इसीलिए सन रेज से प्रोटेक्ट <laughs> करने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। एंड आप लोगों ने तो देखा ही है मेरे को धूप में बैठना कितना अच्छा लगता है, तो एटलीस्ट बोलते हैं ना कि फेस ख़राब नहीं होगा, टैनिंग वगैरह नहीं होगी, तो इसीलिए फिर मैं सनस्क्रीन लोशन पक्का लगाती ही लगाती हूँ। तो इस तरीके से मैं कुछ डॉट डॉट करके और फिर लगाती हूँ। वैसे गर्मियों में, गर्मी हो सर्दी हो, आप कोई भी मौसम में इसको यूज़ कर सकते हैं, जब भी मतलब आप बाहर जाते हो तो। तो इसीलिए ये क्रीम लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है।
सनस्क्रीन हमारी स्किन को सूरज की यूवी यूवीबी किरणों से बचाता है। ये हमारी स्किन को नुकसान पहुंचाए बिना हमें सूरज में जाने के लिए तैयार करता है। ये हमारी स्किन के लुक के लिए बहुत ही अच्छा है। हमारी स्किन को प्रीमैच्योर एजनिंग, बर्निंग और टैनिंग से बचाता है। इसके अलावा यही नहीं गाइस, सनस्क्रीन स्किन को डिहाइड्रेट होने से भी बचाता है। तो इसीलिए मैं तो सनस्क्रीन हर रोज़ यूज़ करती हूँ।
सो गाइस यहाँ पर देखिए मम्मा ने बहुत ही टेस्टी यम्मी तीखी गट्टे की सब्जी बनाकर कर दी है रेडी। तो मम्मा इसको दही बनाकर डाल द, दही डालते इसको बनाते हैं तब, तो इसीलिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है मुझे। और साथ में गर्मा गर्म रोटी, तो ये तो मेरी फेवरेट है गाइस। नेक्स्ट टाइम मैं इसकी रेसिपी ज़रूर दूँगी। गाइस शाम हो चुकी है और मैं आफ्टरनून में बहुत सारी रील्स शूट कर रही थी, तो वो मैंने कर लिया और बहुत ही ज़्यादा ठंड लगने लग गई अब बाहर, तो इसीलिए फिर मैं फटाफट अंदर आ गई। और अब देखो मैंने स्वेटर भी पहना और उसके ऊपर ये मोटा वाला ब्लैंकेट भी है। तो <laughs> ये बात है ना गाइस एकदम सच है, जब भी आपको है ना कुछ भी मतलब आपके मन की चीज़ें आपको करनी होती है ना, तो आ, कितनी भी ठंडी हो कितनी भी गर्मी हो आप वो कर ही लेते हैं। और जब आपका मन नहीं होता है ना तो थोड़ी सी भी ठंडी होती है या गर्मी होती है तो आपको बिल्कुल भी आ, अगर नहीं करना है तो फिर आप वो चीज़ नहीं करने <laughs> वाले हो। तो मेरे को रील शूट करनी थी तो इसीलिए मैंने कर ली। और अब लेकिन सच में ज़्यादा ही ठंडी होने लग गई, तो इसीलिए फिर मैं अंदर आ गई। और अभी मैं थोड़ी देर सोई थी ट्वेंटी थर्टी मिनट्स, और अभी सोच रही हूँ कि ना मम्मा के लिए चाय या कॉफ़ी बना देती हूँ फटाफट। और शाम हो गई है तो आज मैंने मम्मी को बोला तो है कि प्लीज़ सिगड़ी लगा दो, क्योंकि यार बहुत ही ज़्यादा ठंडी है, पूरा घर इतना ठंडा हो गया है ना, तो इसीलिए देखते हैं अभी अगर मम्मा मान जाए तो फिर हम सिगड़ी लगाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैं बना रही हूँ कॉफ़ी। तो आज सिर्फ मम्मा के लिए ही कॉफ़ी बना रही हूँ मैं इवनिंग में। तो मैं चाय वगैरह पीने वाली थी, लेकिन मेरा आज बिल्कुल भी मन ही नहीं था, तो इसीलिए फिर मैंने मम्मा को मना कर दिया कि मैं तो नहीं पीऊँगी। तो फिर मम्मा ने बोला कि ठीक है, अगर अकेले के ही बनाना है तो मैं भी कॉफ़ी पीने वाली हूँ। तो मम्मी के लिए कॉफ़ी बनाई और उसके बाद मैं गाइज़ हम सिगड़ी लगा ही रहे थे तब तक मैं आ, मेरा कज़िन ब्रदर पानी पूरी लेकर आ गया, तो वही मैंने खाई और मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है पानी पूरी आजकल खाना, मतलब पहले भी अच्छी लगती थी, हर लड़की को पसंद ही होती है नॉर्मली तो पानी पूरी, तो इसीलिए मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। And thank you so much Nikku, तू यार बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, क्यूट है। <laughs> एक्चुअली है ना गाइज़, ये मेरा छोटा भाई है, लेकिन फिर भी मतलब है ना हमेशा बड़ों की तरह ही <laughs> मेरे साथ में रहता है। एंड गाइज उसके बाद में मुझे तो है ना बिल्कुल भी भूख ही नहीं लग रही थी, तो मैंने मम्मा को मना कर दिया था कि मैं तो आज शाम को खाना नहीं खाऊंगी, लेकिन फिर भी मम्मा ने बहुत ज़्यादा फोर्स किया कि नहीं मतलब कुछ ना कुछ तो खाना ही पड़ेगा। तो लगभग टेन या टेन थर्टी के आसपास मैंने बस टू एग का ऑमलेट बनवाया मम्मा से और उसके बाद में ये खाया। तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ गई आज के दिन की तो <laughs> क्योंकि अनएक्सपेक्टेड जब आपको कुछ भी चीज़ मिलती है, कुछ भी ट्रीट मिलती है ना, तो उसका मज़ा ही कुछ अलग होता है। <laughs> और उसके बाद मैं गाइस है ना मैं इतनी ज़्यादा थक गई थी तो मुझे पता ही नहीं चला कि मुझे कब नींद आ गई। तो मैंने ये खाया, उसके बाद मैं सो गई। तो ऐसा था मेरा आज का दिन। आपका दिन कैसा था कमेंट में ज़रूर बताना। Bye bye, take care, love you all.